असलाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम है तोसी फिजाज और आप देख रहे हैं दीजी नोड्स यूट्व चैनल तो गाइज आज हम HCI चैप्टर नमर नाइन को शुरू करेंगे जिसका नाम है इंटरेक्टिव स्टायल्स ठीक है तो इस लेक्ट्र में हम जाएनेंगे कि इन्टरेक्टिव स्टायल्स ड्या है इसका क्या मतलब है और इसी तरह मुइक स्था यह Speak gw शीट मतलब है एकसल को हम चैनल को हम क्रेसं कते हैं वेंप क्या है और विसी तरह 3-DOL या 3-DOL interfaces टै क्या और उसके साथ हम पढ़एंगे कि concept of persona का concept of persona बैसिकली क्या है यह थे sellback पड़ते हैं में क्यों पढ़ते हैं और इसी तरह 3-DOL design और इतनों ग्राफिक इंट्रव्यूज बहुत ही इंपोर्टन है वह पढ़ेंगे त्री टरे इसके तीन फॉर्म्स है मतलब तीन मैटड़्स है तीन टेक्नीक से फॉर्म्स है मीनिंग है और बहएवियर है ठीक है तो इतनों ग्राफिक इंट्रव्यूज अ इंट्री टरम्स टेक है बहएवियर फॉर्म्स एंड मीनिंग और उसके बाद हम टाइपस ऑफ परसॉना पढ़ेंगे जिस जिसके जो है तीन तरह के परसॉनाज है तीन टाइपस है लास्टिक है सेल्फ रिफरेंशल है और इसी तरह मतलब डिजाइन डिजाइन एच केस है त तो यह तीन हम बढ़ेंगे तो सबसे पहले गाइस हम बात करेंटे हैं कि वत इस इंट्रेक्तेव स्टाइल इन वद आधिस टिंग्स टेक है तो गाइस चलो शूरू करते हैं ऑगाशलू करते इंक्स स्टाइल तो दीज और फ्रेंट जिशेए उसर एंड कंप्यूटर सिस् styles की वज़े से in styles की वज़े से हम interaction को बखतर बनाते हैं तो इसको interactive style कहते हैं तो hci में यह बिलकुल main chapter है और यह question जो है आपको किसी paper में भी जो है आ सकता है क्योंकि यह important question है okay तो interactive style हमने पढ़ा कि वो चीजे जिसकी वज़ा से हम क्या करते हैं interaction को बहतर बनाते हैं, computer और user के interaction को बहतर बनाते हैं, तो इनको interactive styles कहते हैं, ठीक है, तो चलो पढ़ते हैं, next, तो guys, following अर्दसम interactive styles, तो सिबसे पढ़ते हैं, CLI को, CLI क्या है, basically command line interface है, तो अब इसका मतलब यह है, कि expert बंदे, जो कि हमारे पास DOS मुझूद है, DOS operating system आदे पढ़ा होगा, DOS हमारे computer में भी मौझूद होता है, तो उसको expert बंदे यूज़ कर सकते हैं, मतलब आपको command याद करने पढ़ते हैं, और उस पर आप किसी भी file को direct execute कर सकते हैं, ठीक है, notes आप यहाँ पर पढ़ें, मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है, उसके बाद menu's की बात करते हैं, तो आपके पास इस interfaces होते हैं, जिन में आपने menu's लगाया होते हैं, मतलब जो options, multiple options आप user के लिए show करते हैं, और icon के साथ, अगर icon के साथ हैं, तो वो self explanatory हो जाएंगे, तो इस वज़े से क्या होगा, user को आसानी होगी, चीज़ों को find out करने के लिए, ठीक है, तो menu's basically user क्यों लगाते हैं, इसलिए लगाते हैं, कि menu's से उनको main main चीज़ आप menu में रख लेते हैं, तो आपका जो software है, वो मतलब utilize होता है, उसके हर feature के बारे में user को पता चल जाता है, ठीक है, उसके बाद क्या है, natural language है, तो natural language के दो मतलब हो सकते हैं, कि आप क्या करते हैं, जो आपके पास laptop है, या computer है, तो उसमें wise recognition system लगा होता है, जो कि natural language को इस्तिमाल मतलब के recognize करता है, जैसा कि आपके पास Google है, तो Google में हमारे पास क्या मुझूद है, wise recognition system मुझूद है, अगर आप English में word बोलते हैं, कि I am going, या something like this, तो वो उसमें क्या हो जाता है, उसमें record हो जाता है, आपको दिखा भी देता है, बिलकुछ, साफ दिखा देता है, ठीक है, कि आपने ये बोला, और दूसरा हम यह कह सकते हैं, कि कुछ system होते हैं, अब यहाँ पे हम user interface की बात कर रहे हैं, तो कुछ system में से होते हैं, कि वहाँ पे क्या होता है, कि आप जो system है, तो वो natural language में वो बना देते हैं, जिसा कि China ने अपने computer जो है, वो अपने natural language में बनाया है, तो उनके लिए असानी है, सही है, अब most of computer English में हैं, तो कुछ लोग familiar होते हैं, English से और कुछ नहीं होते, तो यह तोड़ी सी difficulty है, तो ज़रूरत यह है, कि आप natural language में कोई चीज जो है, या जो international language है, उसमें आप कोई चीज जो है, वो design करें, सही है, अगर आप उर्दू में design करते हैं, तो पिर specific user के लिए वो बन जाएगा, ठीक है, अब बात कर लेते हैं, कि spreadsheet क्या है, तो spreadsheet बैसिकली यह है, कि tabular form में आपको data show करवाता है, और उसमें क्या है, कि आप charts लगा सकते हैं, आप मुखतलिफ calculations कर सकते हैं, तो वो किस की जरी करेंगे, spreadsheet की जरी है, यह interactive application, which store data tabular form, tabular form में, जो हमादे पास excel है, और इसी तरह मजीद software है, तो वो क्या करते हैं, data को tabular form म store करते हैं, आपको calculation जो है, वो करके देते हैं, या charts बना के देते हैं, यह इसी तरह मुखतलिफ सीज़ा को बनाते हैं, सही यह, हाचा, उसके बाद हम बात करते हैं, form filling, तो form filling क्या है, कि कुछ interfaces ऐसे होते हैं, जिन में आप क्या करते हैं, आप से कुछ question जो है, वो पूचे एक form या, कोई rating की option दे देते हैं, जिसके जरी से क्या होता है, कि आपको पता चलता है, कि user कितना satisfy है, मेरे software से, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, कि form filling is useful for more general data, इंटरी, तो general data, और इसी तरह, अगर आप ने कोई admission करनी है, तो उन के लिए भी, उसके लिए भी आपको form, जरू फिलेंगा, ठीक है, आपने बहुत से sites देखोंगे, कि वहाँ पर आपको form fill करने पढ़ते हैं, उसके बाद dialogue boxes हैं, तो dialogue boxes जो हैं, वो basically guidance आपको देते हैं, कि आपने क्या किया, आपने गलत किया, या take किया, मिसाल के तोर पे, आपने क्या किया, आपने एक software को install किया, तो एक my computer को आप अगर delete करेंगे, तो आपको हो सकता है, एक message जा जाए, कि नहीं, आप my computer को delete नहीं कर सकते हैं, या my computer को खेर वो तो delete हो जाता है, मगर, जो C partition है, जिसमें आपने window install की है, तो आप उसे format करना चाहते हैं, तो वो format नहीं होगा, सही है, तो ये basic concept है, आपको एक dialogue box के यसे दिखाए जाएगा, कि हाँ, आप कुछ गलत कर रहे हैं, यसा ना करें, सही है, तो क्या है kind of box which help the user to be perform the task or not, ठीक है, तो और दूसरी बात यह है, कि अगर आप कोई task perform करना चाहते हैं, तो आपसे पूछे जाता है, कि हाँ, आप proceed करना चाहते हैं, या नहीं करना चाहत ठीक है, जो हमारे पास क्या है, विंडोज में जो आपने देखा होगा, जो ठीक सा होता है, मतलब scrolling करता है, उसको विंप कहा जाता है, तो यह क्या है, it is a style for GUI, मतलब graphical user interface जो है, जो हमारे graphical user interface है, आपने विंडोज टोल की है, वहाँ पे आपको mouse का point नजर आएगा, तो point and click का क्या मतलब है, तो it is closely related to WEM, WEM के तरह ही होता है, in web browser, most of interaction requires a single click, जिक है, तो point and click का मतलब यह है, कि आपको, आप अपने computer को भी बना सकते है, point and click, जिक है, आप भी settings जो है, आपको मिलेगी, हर computer में, तो आप क्या कर सकते है, किसी भी computer में, आप मतलब, वहाँ पे setting में जाके आप यह कर सकते है, कि one click पे आपको चीज जो है, वो open होगी, तो इसी तरह, अगर आप web पे किसी site पे या जहां पे भी आप click करते हैं, तो आपको directly site open हो जोता है, तो इसको कहते है, point and click, next बात करते है, कि what is three dimension interfaces, तो three dimension interfaces जो है, वो बहुत popular है, और इसने क्या कि ECI को three motions जो है, वो होते है, three dimension effects होते है, तो वो software को बहुत ही ज्यादा use किया जाता है, तो क्या है, three dimension neural interface become more popular in the area of HCI, ठीक है, तो simple से notes में आपको बताए, और आपको समझाया, तो guys, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, next हम पढ़ेंगे, के concept of persona, persona क्या है, तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ आप से जादा चाता हूं, खुदा राफेज,